मेरा बातचीत करने का संदर्भ यही है कि खाद्य सुरक्षा और आदिवासियों के मुद्दे इससे जुड़े हुए हैं और उसी संदर्भ में मैं देश की तो नहीं बल्कि अपने झारखंड के संदर्भ में ज़्यादा बात करूंगा। और झारखंड एक ऐसा राज्य है जहां हम लोग बोल सकते हैं कि अमीरी कोख अमीरी की कोख से गरीबी पैदा होती है। कहने का ये मतलब है कि जहां देश के विकास के लिए अपना 40 परसेंट खनिज संपदा का योगदान देती है, वहीं पे सबसे ज़्यादा गरीबी, सबसे ज़्यादा दूसरी चीज़ें मौजूद हैं। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, बल्कि जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून में जो लोग राशन लेते हैं उनकी संख्या के हिसाब से बोल रहा हूँ, जहाँ पे करीब दो करोड़ उनासी लाख व्यक्ति वहाँ पे इस तरह के राशन वाले योजना से आच्छादित हैं और राज्य की आबादी ही करीब तीन करोड़ उनतीस लाख है। तो ये इस संदर्भ में भी बोल रहा हूँ। और दूसरा ये भी बोल रहा हूँ कि हाल में संयुक्त राष्ट्र ने अपना एक, एक रिपोर्ट जारी किया है, उसमें भी कहा है कि देश का हर दूसरा आदिवासी गरीबी और भुखमरी में जीने को विवश है और हर तीसरा दलित इसी स्थिति में है। और आप सभी जानते हैं कि 2022 में जो विश्व ये भूख सूचकांक प्रकाशित हुआ था, उसमें देश की हालत क्या है ये सभी जानते ही हैं। तो इन तमाम चीज़ों के मद्देनज़र हमको ये लगता है कि स्थिति काफ़ी भयावह है और उससे बाहर निकलने के लिए लोग जद्दोजहद कर रहे हैं, मशक्क़त कर रहे हैं। और साथ ही जो कोविड ने एक तरीके से और सबकी कमर तोड़ दी है, तो लोगों के पास में और भी चुनौतियाँ बढ़ गई है। दूसरी बात मैं ये बोल रहा हूँ कि जब हम इन आदिवासियों को, दलितों को एक औसत के नज़रिए से देखते हैं, तब हमें पता चलता है कि ये स्थिति है। लेकिन जब इसी में और अंदर घुस करके वैसे समुदायों के बीच में देखते हैं जो झारखंड में आठ आदिम जनजातियां हैं, बिरहोर है, सबर है, परहिया है, बिरजिया है, जब ऐसे लोगों की स्थिति को देखेंगे तो आप, आपके दिलों में और भी वो गहरी चोट लगेगी जहाँ पे लोग किसी तरीके से ज़िंदगी जीने को विवश हैं। झारखंड का एक विश्वविद्यालय है, इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट, उन्होंने 2015-16 में एक सर्वे किया था, तो उन्होंने ये पाया था कि सबर और बिरहोर जो उन, उनकी न्यूनतम ज़रूरत है खाद्य की चौरासी ग्राम है कम से कम एक टाइम का खाना, वो भी उन लोग हासिल नहीं कर पा रहे हैं, सिर्फ तिरसठ ग्राम ही वो लोग हासिल कर पा रहे हैं। तो इस तरह के जो समुदाय हैं वो करीब दो लाख बानबे हज़ार हैं, सत्तर हज़ार के करीब वहाँ पे परिवार हैं। तो इनकी स्थिति अलग से आप देखेंगे तो और भी सामान्य दलित और आदिवासी के हिसाब से और भी विपरीत परिस्थिति में है, कठिनाइयों के दौर से गुजर रहे हैं। तो ये परिस्थिति है राज्य की। अब सवाल है कि इसके लिए कौन जिम्मेदार हैं, कौन लोग जिम्मेदार हैं। अगर आप झारखंड का पृष्ठभूमि देखेंगे तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के उन्नीस सौ पंचानवे तक में जो बड़े परियोजनाएं होती हैं, डैम्स हैं और दूसरे प्रोजेक्ट्स हैं, उसके माध्यम से पंद्रह लाख से अधिक अधिकांश लोग वहाँ से विस्थापित किए गए। ये आंकड़ा है। और सिर्फ वही नहीं, आज़ादी के पहले भी जब टाटा कारखाना बना तो उससे भी लोग विस्थापित हुए और झारखंड अलग होने के बाद भी लगातार कई ऐसी परियोजनाएं हैं जिसके चलते लोग हमेशा डर के साये में जीने को विवश हैं। तो एक तरीके से कहा जाए तो सरकारों ने ऐसे समुदायों को इस परिस्थिति में इस परिस्थिति में धकेलने के लिए एक तरीके से मजबूर किया है। तो ये एक परिस्थिति है। दूसरी परिस्थिति है आपका वन विभाग। अगर पूरे राज्य का क्षेत्रफल में देखेंगे तो करीब <clears throat> उनासी लाख हेक्टेयर से थोड़ा ज़्यादा राज्य का ये है क्षेत्रफल है, उसमें से करीब तेईस लाख के आसपास जंगल का क्षेत्र पड़ता है। और जंगल के क्षेत्र में आप गांवों की संख्या देखेंगे तो करीब ग्यारह हज़ार है और ये बासठ विधानसभा क्षेत्रों में आते हैं। तो जहाँ पे जंगल के आसपास रहने वाले आदिवासियों का जीवन ही उसका चालीस परसेंट हिस्सा जंगलों से पूर्ति होता है। बारह महीना में से लगभग सात महीना वो लोग जंगल से जो विभिन्न खाद्य पदार्थ मिलते हैं उससे कलेक्ट करके अपना जीवन बसर करते हैं। उन लोगों को नक्सली उन्मूलन के नाम पे वहाँ वो लोग आज हजारों कैंप स्थापित किए गए हैं, जिसकी वजह से वहाँ के समुदाय ना फ्रीली उन जंगलों में जा सकते हैं, ना वो वहाँ का खाद्य सामग्री एकत्रित कर सकते हैं। ऊपर से हमेशा ये डर बना हुआ रहता है कि कब हमको किस नक्सली के नाम पर सरकारी प्रताड़ना का झेलना पड़ेगा। आए दिन वहाँ से घटनाएं, कभी किसी का सीआरपीएफ द्वारा हत्या किया जाना, किसी को मार दिया जाना, ये लगातार झारखंड से खबरें आते रही है। झारखंड छत्तीसगढ़ जो नेबरहुड स्टेट हैं, तो एक तरीके से ज़बरदस्ती इनको जो उनका स्वच्छंद इलाका था वहाँ से उन लोगों को खाद्य सुरक्षा जैसी चीज़ों से वंचित किया गया है। दूसरी तरफ वन विभाग का साम्राज्य है और वन विभाग एक हिसाब से वहाँ का ज़मीन का ज़मींदार है। वो अलग इन समुदायों को सदियों से जंगल से वंचित करता रहा है। फॉरेस्ट राइट एक्ट दो हज़ार छह में बना, लेकिन आज भी क्या उसके इम्प्लीमेंटेशन की स्थिति है आपसे <laughs> बेहतर कौन जान सकता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जो उनके जीविकोपार्जन के मूलभूत साधन थे उन्हीं से आप उनको वंचित कर देंगे तो लोग जिंदा कैसे रहेंगे, अहम सवाल है। अब सवाल है कि तीसरा, जो सरकारी नीति निर्माता या डिसीजन लेने वाले, जैसे डिजिटल की काफ़ी बातचीत हो रही थी, मुझे लगता है कि कल <clears throat> जो सरकार का दायित्व है, संवैधानिक दायित्व है, उस संवैधानिक दायित्व से भी सरकार हमेशा अपने आप को पीछे ढकेलते रही।
2016 से लेकर के 2020 तक का Jharkhand right to food campaign का एक दस्तावेज है, आंकड़ा है, जो हम लोग अक्सर इन चीज़ों को कवर करते रहे हैं। उसमें 33 ऐसे लोग हैं जो भूख या भूख के कारण से उनकी मृत्यु हो गई, जिसमें सबसे ज़्यादा चर्चित कांड आपका सिमडेगा की संतोषी कुमारी की थी, जो 14 साल की थी और अक्टूबर के महीना के समय 28 सितंबर को भात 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 करते उसकी जान निकल जाती है। तो ये अब इसके पीछे की कहानी आप देखेंगे तो वो डिजिटाइजेशन का वो दौर था जिस समय उस समय की सरकार ने जब एक हज़ार दिन पूरा हुआ था तो एक डंका पीट करके बोला था कि हमने ग्यारह लाख चौंसठ हज़ार ऐसे बोगस राशन कार्ड रद्द किए हैं जो फर्जी तरीके से राज्य में चल रहे थे और उससे एक हज़ार करोड़ रुपया का बचत किया और उसको दूसरी कल्याणकारी योजनाओं में इन्वेस्ट करेंगे। जब उसके तह में हम लोगों ने गया तो पता चला कि हम मंथली वाइज ब्रेकअप उसका मांगे तो वो ग्यारह लाख चौंसठ हज़ार आंकड़े तो नहीं पूरा कर पाई, मात्र सात लाख चार हज़ार ही आंकड़े वो पूरा कर पाई। तो साढ़े तीन लाख के आसपास का ये जो खेल हुआ उसके कारण से संतोषी जैसे <clears throat> बच्चियों को अपना जान गंवाना पड़ा। जब उसमें भी हम लोग बोले कि ये तो मौका ही उनको नहीं मिला कि राशन कार्ड का मामला क्या है, उसमें भी जब बाद में <clears throat> जेपाल नामक प्रतिष्ठित संस्था ने स्टडी किया तो उसमें उन्होंने पाया कि जो राशन कार्ड आधार के कारण से रद्द कर दिए गए थे फर्जी के नाम पर, उसमें से 90 परसेंट राशन कार्ड सही थे, लेकिन उसको मौका ही नहीं मिला गांव वालों को कि हम उस राशन कार्ड को कहाँ पे अपडेट कराएं या आधार से कहाँ लिंक करें। तो ये परिस्थिति है, डिजिटाइजेशन के नाम पर लोग अभिवंचना के शिकार हो रहे हैं। डिजिटाइजेशन का सबसे दुर्भाग्य ये है कि इसके <clears throat> implementation को लेकर के कोई भी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है, चाहे वो कल्याणकारी में पेंशन स्कीम में हो, राशन में हो, नरेगा में हो, इस तरह का जितना भी डिजिटाइजेशन में है कोई भी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है। ब्लॉक में जाएंगे तो बोला कि कहाँ से हो गया मुझे पता नहीं, जिला में जाएंगे तो बोले कि कहाँ से होता है मुझे पता नहीं। और आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि 2017-18 में जब नरेगा पे एक कौज आता था इनएक्टिव आधार के कारण से <clears throat> ये पेमेंट नहीं हो रहा है, उसको लेकर के हमने मिनिस्ट्री ये ग्रामीण विकास मंत्रालय से एक आरटीआई मांगा, तो वो आरटीआई गोल गोल घूमता रहा, कभी यूआईडी में गया, कभी झारखंड सरकार का ग्रामीण विकास में गया और तब भी उसका जवाब नहीं मिल पाया। तो ये जो अदृश्य कारण है उसके कारण से लोगों को भारी अभिवंचना का सामना करना पड़ रहा है। और मुझे लगता है कि इस तरह के मंचों से हम लोग को ऐसे गंभीर चीज़ों पर गंभीरता के साथ चर्चा करने की ज़रूरत है। और <clears throat> चौथा कारण ये भी है कि Climate Change के कारण से कृषि और बाकी चीज़ों का जो ह्रास हुआ है उसके ऊपर ऑलरेडी पहले वाले सत्र में काफ़ी बातचीत हुई है, मैं उस पर <laughs> नहीं कुछ बोलूँगा। लेकिन ये जो बुनियादी कारण है ये सामाजिक आंदोलन के लिए एक बड़ा <clears throat> चिंता की बात है और सीख भी है कि कैसे इन सब चीज़ों से हम लोग <clears throat> निजात पाएंगे, सामना करेंगे। इन्हीं चंद शब्दों के साथ मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने धैर्य से मेरी बात सुनी है। धन्यवाद।